दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप किसी भी सरकारी विभाग पर RTI लगाते हैं और यहां पर जब आप RTI लगाते हैं तो फिर आपको यहां पर धमकी मिलती है, आपको जान से मारने की धमकी मिलती है, आपको डराया जाता है। तो अब सवाल उठता है कि इस सूरत में आप क्या करें। जी हाँ, मेरे एक सब्सक्राइबर ने सवाल पूछा था कि मैंने यहाँ पर शिक्षा विभाग पर RTI लगा दिया और अब मुझे यहाँ पर डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, तो मुझे क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, इसे जानने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोग के लिए अपलोड करूं तो फिर आप लोगों को उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, यहाँ पर हर भारतीय नागरिक का यह अधिकार है कि वह किसी भी सरकारी विभाग पर RTI लगा सकता है और जवाब मांग सकता है, और यहाँ पर कोई भी सरकारी विभाग RTI का जवाब देने से मना नहीं कर सकता है, और अगर मना करता है तो फिर यहाँ पर उसके ऊपर पेनाल्टी का प्रोविजन है, उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई होती है। लेकिन यहाँ पर हद तो तब हो गया है कि जब आप RTI लगाए हैं तो आपको धमकी दिया जा रहा है, आपको डराया जा रहा है। अगर आपको कॉल करके धमकी दिया जा रहा है तो जब आपको धमकी मिलता है तो आपको चाहिए कि आप फ़ोन से रिकॉर्डिंग कर लें, या फिर किसी भी तरह से धमकी मिले तो आपको कोशिश करना चाहिए कि आप फ़ोन से रिकॉर्डिंग कर लें। और अगर रिकॉर्डिंग नहीं कर पाते हैं फिर भी कोई बात नहीं है, आपको यहाँ पर नियरेस्ट पुलिस थाने में जाना चाहिए और यहाँ पर थाने में मौजूद जो भी अधिकारी हैं उनसे अपनी बातों को रखना चाहिए, आपको बताना चाहिए कि ऐसे ऐसे बात है। लेकिन यहाँ पर हो सकता है कि जब आप थाने में जाते हैं तो आपकी बात सुनी ही नहीं जाए, वहाँ से भी आपको डरा कर धमका कर भगा दिया जाए। तो फिर अब सवाल उठता है कि इस सूरत में आप क्या करेंगे। दोस्तों, इस सूरत में आपको चाहिए कि आप उसी थाने में अपने कंप्लेन को रिटर्न में लिख कर और अगर कोई प्रूफ है तो साथ में वह भी लगाएं और उसी थाने में रजिस्टर स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज दें, ताकि यहाँ पर रिकॉर्ड रहे कि अपने पुलिस थाने में कंप्लेन किया, आप इंतज़ार कर लें। फिर भी अगर कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है, आपकी शिकायत दर्ज नहीं होती है, तो फिर आप यहाँ पर ज़िले के एसपी के पास भी जा सकते हैं और फिर ज़िले का एसपी साहब का यहाँ ड्यूटी बनता है कि एफआईआर दर्ज करवाएं। और फिर अगर एसपी साहब भी नहीं सुनते हैं तो फिर आप वकील साहब के पास जाएं और आप कोर्ट के माध्यम से केस दर्ज करवाएं। फिर निश्चित ही जो आपको धमकाया है यहाँ पर उसके ऊपर कार्रवाई होगी। या फिर आपको कोई धमका नहीं रहा है लेकिन आप खुद में डर गए हैं, आपको डर हो गया है कि यहाँ पर आप RTI लगाए हैं तो आपका नुकसान किया जा सकता है, आप पर हमला हो सकता है, आपको मारा जा सकता है। जी हाँ, कई बार यहाँ देखा गया कि RTI कार्यकर्ता की हत्या तक कर दी जाती है। जी हाँ, कई सारे ऐसे मामले सामने आए हैं। तो अगर आपको डर है तो आप थाने में ही आवेदन दें कि यहाँ पर आपको फलाने व्यक्ति से जान को डर है। आप यहाँ पर एक तरह का इन्फॉर्मेशन थाने को दे सकते हैं। और अगर थाना नहीं सुने, आप फिर एसपी साहब के पास जाते हैं तो यहाँ पर वकील के माध्यम से कोर्ट में भी इन्फॉर्मेटिव पिटीशन दे सकते हैं कि आप यहाँ पर इस विभाग पर RTI लगाए हैं, अब आपको धमकी मिल रहा है, आप पर कभी भी जानलेवा हमला हो सकता है और अगर कल को आपको कुछ होता है तो फिर वह व्यक्ति जिम्मेदार होगा जिसके ऊपर आपने RTI लगाया है। तो यहाँ पर अगर RTI लगाने के बाद कोई आपको धमकाता है तो आपको केस दर्ज कराना है, और अगर धमकाता नहीं है फिर भी आपको डर हो गया है तो आप यहाँ पर पुलिस को या फिर सीधे कोर्ट के माध्यम से इन्फॉर्मेटिव पिटीशन दे सकते हैं, ताकि यहाँ पर कल को अगर आपको कुछ भी होता है तो वह व्यक्ति फंसेगा, जो कि यहाँ पर आपको टारगेट कर लिया है कि तुमने RTI लगा दिया है, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूजर नेम है pritesh1584। आप हमारे फॉलो करें, मैसेज करें, और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी जरूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल।